Welcome to my channel JTET CRACKER. आज फिर से इस चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे CTET/पर्यावरण pedagogy. पहले ही हम बता चुके थे कि किसी दिन pedagogy चलेगा, किसी दिन NCERT पर आधारित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका चर्चा करेंगे। तो इसी के क्रम में आज हम pedagogy को लेकर आए हैं, जो कि EVS में पूछे जाते हैं, जिससे कि क्वेश्चन EVS में बन सकता है। आपको बता दूं कि pedagogy का क्वेश्चन लगभग 15 होता है और 15 NCERT based होता है, NCERT पे आधारित होता है। मतलब दोनों को मिला के पढ़ना है, दोनों को साथ साथ लेके चलना है। प्रीवियस, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखें, उसको हल करें, ये हल हो जाएगा। पहला पॉइंट है यहाँ पर बच्चों की रचनात्मकता। यहाँ पर ध्यान दिया जाए, बच्चों की रचनात्मकता निखारने के लिए भरपूर मौका दिया जाए, जैसे origami, painting, art and craft इत्यादि। बच्चों के अंदर जो छिपी हुई प्रतिभा है, पहले कई बार हम चर्चा कर चुके हैं कि हर बच्चा स्पेशल होता है, हर बच्चा में एक विशेष गुण होता है, बल्कि ज़रूरत है उस गुण को बाहर निकालने का। और ये कौन निकालेगा? ये टीचर ही निकाल सकता है उसके गुण को। तो बच्चे में जो गुण है, जो छिपी हुई गुण है, वो किसी के सामने बोल नहीं पाता है, वो दिखा नहीं सकता है वो गुण को। उसके लिए क्या क्या होना चाहिए? ओरिगामी। ओरिगामी होता है कागज़ का, जो जैसे कागज़ का फूल बनाते हैं, कागज़ का नाव बनाते हैं, या कागज़ का डलिया बनाते हैं, या कागज़ का कोई चीज़ बनाते हैं, उसी को कहते हैं ओरिगामी। पेंटिंग, चित्रकला में उसको मौका दें, हो सकता है वो चित्रकला में अच्छा करे। आर्ट एंड क्राफ्ट, उसको कुछ बनाने के लिए दें, जैसे डस्टर बना, डस्टर बनाने के लिए, मतलब डस्टर बनवा सकते हैं, उससे बनाने के लिए दे दें, वो अपना घर में, घर में जो सामान है उसी से मिला जुला के वो डस्टर बना सकते हैं। ऐसा कुछ भी सामान दे सकते हैं जो कि वो खुद अपने हाथों से बना के दिखा सकते हैं। इससे क्या होगा, बच्चे के अंदर जो रचनात्मक कौशल है वो उनका बाहर आएगा और उनके बारे में हम लोग को पता चलेगा ये इसका जो, ये जो डेवलपमेंट है, इसका जो विकास जो हो रहा है, किस क्षेत्र में विकास हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, किसी भी चीज़ को गुड या बैड के बीच वाद विवाद करवाया जा सकता है। आप डिबेट करवाएं, कोई एक टॉपिक ले लें, जैसे मोबाइल है, मोबाइल का एक टॉपिक बनाते हैं कि मोबाइल अच्छा है या ख़राब है, तो दो ग्रुप में बांट दो उसको, जैसा कि डिबेट होता है, दोनों अपना अपना पक्ष रखेंगे, कोई मोबाइल की अच्छाई बताएंगे, कोई मोबाइल से जो नुकसान हो रहा है उसके बारे में बताएंगे। इससे बच्चे का क्या होगा, माइंड शार्प होगा और मन बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा सोचने का छ-, मौका मिलेगा और उनकी सोच मोबाइल के प्रति या किसी भी चीज़ के प्रति वो आगे बढ़ेगा। अगला पॉइंट है, कक्षा की बातचीत में बच्चों के अनुभवों को शामिल किया जाना चाहिए। ये पॉइंट जो है एकदम टीचर के लिए है। कक्षा की बातचीत में, कक्षा की बातचीत में तो हम जो पढ़ा रहे हैं उसी का चर्चा करेंगे, जो टॉपिक है, जो विषय है उसका चर्चा करेंगे। अगर हम भोजन के बारे में पढ़ा रहे हैं फॉर द एग्जाम्पल, तो सबसे पहले या भोजन में जो भोजन भोजन का जो पोषक तत्व है उसके बारे में हम पढ़ाने वाले हैं। तो बच्चे के अनुभव को वहाँ पर हम लेंगे, कैसे लेंगे? बच्चे को हम पूछ सकते हैं कि आ, आप आज क्या क्या खा के आए, बच्चे बताएंगे चावल दाल सब्जी। तो वहाँ से हम रिलेट करेंगे उसको कि चावल से देखो, चावल से जो खाया उससे क्या मिला, कार्बोहाइड्रेट मिला, दाल से प्रोटीन मिला, सब्जी से विटामिन्स मिला। तो वहाँ से उसका रिलेट कर सकते हैं, बच्चे के अनुभव से शामिल कर सकते हैं। इससे क्या होगा, बच्चे को याद भी ज़्यादा रहेगा और बच्चे का कंसेप्ट जो होगा कार्बोहाइड्रेट के प्रति, प्रोटीन के प्रति, विटामिन के प्रति, ये क्लियर हो जाएगा, उसको कोई दिक्कत नहीं होगा। ये NCF 2005 का हम बात कर रहे हैं, pedagogy में ये NCF 2005 में चल रहा है। अगला है, बच्चों को हमेशा दैनिक जीवन से जुड़ी उदाहरण दें। आप कोई भी टॉपिक ले लें, उसका एग्जाम्पल ऐसा नहीं दे जो कि बच्चे कभी देखे ही नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं करें, बल्कि आप ऐसा एग्जाम्पल दें ताकि बच्चे के आसपास में वो चीज़ हो, बच्चे उस चीज़ के बारे में जान रहे हैं, बच्चे उस चीज़ के बारे में देख रहे हैं, इस प्रकार का आप एग्जाम्पल दें। तो इससे जो है आपका लर्निंग, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो है ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होगा। अगला पॉइंट है, कहानी को पढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका रोल प्ले। रोल प्ले एक मेथड है, जो ट्रेनिंग किए हैं तो वो आप बखूबी इसको जान रहे हैं रोल प्ले क्या होता है। तो कहानी को सब ऐसा नहीं कि कहानी पढ़ के हम बोल दिए, लेक्चर दे दिए, कहानी हो गया, ऐसा नहीं, उसको एक्शन के साथ पढ़ाएं। रोल प्ले हल्का फुल्का ड्रामा टाइप का उसको ऑर्गेनाइज करके उस कहानी को बता सकते हैं। अगला पॉइंट है कि ऐसी गतिविधि को कराएं जिसमें बच्चे स्वयं कर सकें। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, स्वयं कर सके, लर्निंग बाय डूइंग, बच्चे खुद करके सीखे, ये पॉइंट यहाँ पर लागू हो रहा है। तो ऐसा एक्टिविटी आप क्लास में कराएं जो बच्चे खुद कर सके। जैसे अगर हमको आ, मापना है कि पौधा अगर छोटा पौधा है तो वो डेली वृद्धि हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो उसको अगर हम जानेंगे कि ये वृद्धि हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो ये बच्चों से करवा सकते हैं कि एक टेप दे दें नापने के लिए और बच्चे को खुद कहें कि रोज़ इसको नापना है कि ये कितना बढ़ रहा है, और 10 दिन में वो निकालें कि 10 दिन पहले इसमें कितना वृद्धि था और आज कितना वृद्धि है। तो बच्चे खुद करेंगे और खुद सीखेंगे। लर्निंग बाय डूइंग में यही होता है।
अगला पॉइंट है पक्षियों का अवलोकन करने के लिए पक्षियों को नज़दीक से देखें। इसके लिए बर्डबाथ बनने बनाने में बच्चे को मदद करें। बच्चे खुद मदद करें बर्डबाथ बनाने में। बच्चे पक्षी को देखने के लिए उसको नज़दीक से देखेंगे। कैसे नज़दीक से देखेंगे हम? गर्मी के दिन में अक्सर पक्षियों को पानी पीने के लिए नहीं मिलता है, नहाने के लिए नहीं मिलता है। तो इसके लिए क्या करें, छत पे हंडी ले लें या मिट्टी का बर्तन ले लें, उसका बर्डबाथ बनाए, उसमें पानी भर दें ताकि पक्षी आए, उसमें नहाए, पानी पिए और वो वहाँ पर आप देखें, पक्षियों की एक्टिविटी देखें, किस किस प्रकार के पक्षी आ रहे हैं वहाँ, कौन कौन से पक्षी आ रहे हैं, पक्षी कैसे नहा रहे हैं, कैसे पानी पी रहे हैं, उसके बारे में अवलोकन करें। पानी को संरक्षित करने के लिए बच्चे क्या-क्या कर सकते हैं, इसकी कक्षा में चर्चा करें। बहुत ही इम्पोर्टेंट, आज के लाइफ में पानी का बहुत ही महत्वपूर्ण हो रहा है और पानी का हर जगह कमी को देखा जा रहा है। इसके लिए बच्चे को प्रेरित करें कि बच्चे अपने आसपास में पानी को कैसे बचाएं, पानी जो बर्बाद हो रहा है उसको कैसे बचाएं, इसका प्रश्न आप बच्चों से पूछें तो बच्चे खुद बताएंगे कि उसको नल जो कहीं अगर चल रहा है तो उसको बंद करेंगे, बिला वजह पानी को बर्बाद नहीं करेंगे। या फिर बारिश का पानी जो होता है, छत का बारिश का पानी भी यूज कर सकते हैं, छत में पाइप लगा के उसको एक गड्ढा, पक्की गड्ढा बना के उसको ये कर सकते हैं। तो बच्चे वो बच्चे जो जान रहे हैं उसके बारे में उसका उत्तर देंगे। अगला पॉइंट है, बच्चे को मैप या मानचित्र देखने के लिए प्रेरित करें ताकि बच्चे मानचित्र में देश, राज्य, जिला आदि का सीमा को जान सकें और स्थान को पहचान सकें। बच्चे को कक्षा में मैप दिखाएं ताकि मैप के प्रति उसका रुचि बनाए, मैप के प्रति मैं जाने और वो खुद देखे कि देश की जो सीमा है वो कहाँ तक है, देश के पड़ोसी देश कौन-कौन से है, राज्य की सीमा को जाने, राज्य के पड़ोसी राज्य कौन है, जिला के सीमा को जानो, जिला के पड़ोसी जिला कौन है, फिर स्थान को देखे कि दिल्ली पर हमारे देश की राजधानी दिल्ली कहाँ पर है और भी अन्य राज्यों की राजधानी कहाँ कहाँ पर है, उसको देखें मैप के द्वारा। इसके प्रति बच्चे को प्रेरित करें। अगला पॉइंट है वाद विवाद बच्चों को एक विषय के कई तरह से देखने के लिए प्रेरित करता है। एक ही चीज़, वही वाद विवाद ऊपर में भी आया था डिबेट, एक ही चीज़ को अलग-अलग तरीके से कोई बच्चा कैसे सोचता है उसके बारे में वाद विवाद वाद विवाद से ही पता चलता है एक चीज़ को बच्चे, दो बच्चे अलग-अलग तरीके से कैसे देख रहे हैं, ये वाद विवाद से चलता है। मतलब एक ही विषय है लेकिन देखने का तरीका, दोनों बच्चे का नज़रिया क्या है वो अलग-अलग होगा। तो ये किससे पता चलता है? वाद विवाद से चलता है। ये EVS के pedagogy में और कुछ बचा हुआ है, इसका अगला क्लास में हम जो भी बचा है उसको क्लियर करेंगे। आज के क्लास हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।